दोस्तों, क्या 2024 के लोकसभा चुनाव इस देश में आखिरी चुनाव होने वाले हैं? क्या इसके बाद आपको या हमें या फिर किसी और को, जो भी इस देश का मतदाता है, जो भी वोट करता है, क्या उसे दोबारा वोट करने का अधिकार या दोबारा वोट करने का मौका नहीं दिया जाएगा? ये इतना बड़ा सवाल, ये इतना गंभीर सवाल तब उठा है जब mallikarjun kharge, कांग्रेस अध्यक्ष mallikarjun kharge ने बड़ी बात, बड़ा बयान दे डाला है दोस्तों। उसके बाद ये सवाल उठने शुरू हुए हैं। उन्होंने जो कहा है वो काबिले गौर है। क्या कुछ कहा है चुनाव को लेकर दोस्तों, इस खबर में आपको मैं बताऊंगी। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं देशनीति।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों, सबसे बड़ी खबर, और शायद ऐसा बयान देने के लिए देखिए बहुत पुख्ता सबूत, पुख्ता आधार, पुख्ता नींव चाहिए होगी, उसके बाद ही आप इस तरीके का बयान दे सकते हैं। बयान दिया है mallikarjun kharge ने, बड़ी बात उन्होंने कह डाली है। अब ये लोकतंत्र की हत्या के लिहाज से कही है या फिर किसी सबूत के आधार पर वो ये कह रहे हैं दोस्तों, ये तो वही जाने, लेकिन उन्होंने जो बयान दिया है बिना देर किए आपको मैं वो बता देती हूं। आपके स्क्रीन पर एक खबर इस वक्त मैं आपको दिखा रही हूं। पहले तो न्यूज 24 का ट्वीट इस वक्त आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों, उसके बाद संक्षेप में आपको खबर के जरिए बताऊंगी कि mallikarjun kharge ने क्या कुछ बयान दिया है। यहां देखिए, mallikarjun kharge ने कहा है कि अगर भाजपा सत्ता में फिर से आई तो वो भारत को वैसे ही चलाएंगे जैसे पुतिन रूस को चलाते हैं। इसके अलावा देखिए उन्होंने क्या कहा है, आपकी स्क्रीन पर वो खबर भी है दोस्तों जो आ, जिसमें mallikarjun kharge का पूरा का पूरा बयान है, जिसमें देखिए mallikarjun kharge ने साफ तौर पर यह क्लियर किया है कि 2024 के चुनाव के बाद क्या कुछ होने वाला है। 2024 का लोकसभा चुनाव आखिरी चुनाव होगा कि नहीं, ये कहीं ना कहीं उन्होंने क्लियर किया है। उन्होंने देखिए आशंका व्यक्त करते हुए कहा कि 2024 का लोकसभा चुनाव भारत के लोगों के लिए लोकतंत्र को बचाने का आखिरी मौका होगा, क्योंकि अगर भाजपा आगामी चुनाव जीतती है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तानाशाही पसंद करते हैं, कर सकते हैं। उन्होंने लोगों से भाजपा और उसके खिलाफ उसके विचारक आरएसएस से दूर रहने का आग्रह किया और आरोप लगाया कि वो जहर के समान है। nitish kumar को लेकर भी उन्होंने बड़ा बयान दिया। उन्होंने साफ सीधे तौर पर कहा कि चुनाव पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। इससे पहले हमने देश नीति के जरिए दोस्तों सवाल आप तक पहुंचाया था, सवाल आपके साथ डिस्कस किया था, आपके साथ चर्चा की थी इस बात की कि भाई अगर nitish kumar इंडिया गठबंधन को छोड़ते हैं तो इसका कितना असर पड़ेगा इंडिया गठबंधन पर। इंडिया गठबंधन के सहयोगी क्या nitish kumar के जाने से ज्यादा प्रभावित होंगे? क्या वो भी जाना पसंद करेंगे इंडिया गठबंधन से? ये सवाल कई समय से उठाया जा रहा है जब से nitish kumar जो है एनडीए गठबंधन का हिस्सा हुए हैं। खासकर हमारे देश का जो मीडिया है, बड़ा तबका जो है मीडिया का, वो ये सवाल जोरों शोरों से उठा रहा है। तो ये सवाल पूछना देखिए लाजमी हो जाता है कि भाई इंडिया गठबंधन पर कितना असर पड़ेगा। mallikarjun kharge सभी पार्टियों में अभी फिलहाल के लिए सबसे दिग्गज नेता है, nitish kumar के कद के नेता हैं, लालू प्रसाद यादव के कद के नेता हैं। तो जाहिर सी बात है कि अभी nitish kumar तो इंडिया गठबंधन का हिस्सा नहीं रहे, लेकिन अगर दो वरिष्ठ नेताओं के तौर पर देखा जाए इंडिया गठबंधन के हिस्से के तौर पर, तो वो mallikarjun kharge हैं और लालू प्रसाद यादव हैं। तो ऐसे में mallikarjun kharge का बयान जरूरी हो जाता है। उन्होंने क्या कुछ कहा खड़गे को लेकर, देखिए वो कहते हैं कि ये चुनाव भारत में लोकतंत्र को बचाने का लोगों के लिए आखिरी मौका होगा। अगर नरेंद्र मोदी एक और चुनाव जीतते हैं तो देश में तानाशाही आ जाएगी। इसी के साथ साथ देखिए वो ये भी कहते हैं कि इसका चुनाव पर कोई असर नहीं पड़ेगा, यानी नीतीश का एनडीए में जाना, इसका चुनाव पर कोई असर नहीं पड़ेगा। उन्होंने ये भी कहा कि महागठबंधन छोड़ने वाला एक व्यक्ति हमें कमजोर नहीं करेगा, हम बीजेपी को हरा देंगे। ये nitish kumar का बयान है दोस्तों, बड़ा बयान है जो उन्होंने दिया है। जाहिर सी बात है, देखिए जैसा मैंने इससे पहले भी हो सकता है मैंने आपके साथ ये जानकारी साझा की हो दोस्तों, बिहार के घटनाक्रम पर nitish kumar के एनडीए में जाने से जरूर फर्क पड़ेगा, बहुत फर्क पड़ेगा, लेकिन वो फर्क नुकसानदायक किसके लिए साबित होगा ये देखने वाली बात होगी। वो बीजेपी और जेडीयू के लिए नुकसानदायक साबित होगा या फिर एक संजीवनी बूटी की तरह काम करेगा तेजस्वी यादव की, अभी लालू प्रसाद यादव की आरजेडी के लिए, ये देखने वाली बात होगी। क्योंकि देखिए अगर एक छवि की बात की जाए तो बार बार पलटू राम की तरह पलटने की वजह से, आ, थाली के बैंगन की तरह इधर उधर लोटने की वजह से या बिन पेंदी के लोटे की तरह इधर उधर लुढ़कने की वजह से nitish kumar की छवि तो बहुत बुरी तरीके से खराब हुई ही है। 2024 के लिए एक मुश्किल मोल ले ली है बीजेपी ने, क्योंकि nitish kumar को अगर नुकसान होगा जाहिर तौर पर भारतीय जनता पार्टी के लिए भी वो एक नुकसान है, बड़ा नुकसान है। तो जो सीटें आनी थी, कुल मिलाकर आप कह सकते हैं जो सीटें आ सकती थी बीजेपी की, अब उस पर भी फिलहाल के लिए खतरा मंडरा रहा है, क्योंकि आपको अब सरकार जो है, सरकार बन गई, nitish kumar ने पहले भी सरकार बनाई आरजेडी के साथ मिलकर, उसके बाद अब भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर सरकार बना ली। हालांकि बात यह है दोस्तों कि जनादेश की अगर बात की जाए तो भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू को जनादेश मिला था लास्ट चुनाव में, लेकिन उससे पहले, उसके बाद माफ कीजिएगा, nitish kumar ने आरजेडी के साथ जाकर गठबंधन किया, महागठबंधन का उसको नाम दिया गया। अब ये महागठबंधन जब हो गया तो सरकार स्थिर थी, सरकार ठीक ठाक चल रही थी, लेकिन हो सकता है कि लालू प्रसाद यादव को आ, के ऊपर कार्यवाही हो सकती है, उनसे ईडी पूछताछ करेगी, आगे जाकर हो सकता है कि उनकी गिरफ्तारी भी हो जाए, जैसे अभी फिलहाल के सिनेरियो जो है नजर आ रहे हैं दोस्तों। तो ऐसे में nitish kumar ने तुरंत पाला बदलना हो सकता है सही समझा कि उनके ऊपर सारी चीजें ना आ जाए। लेकिन इसका चुनाव पर कितना असर पड़ेगा दोस्तों, देखने वाली बात होगी, क्योंकि बिहार की जनता अभी भी इसे nitish kumar के एक बड़े धोखे के तौर पर ही देखेगी। तो इससे बिहार की राजनीतिक घटनाक्रम पर कितना असर पड़ेगा यह आप समझ समझ सकते हैं। लेकिन बिहार की राजनीति में nitish kumar क्या कर रहे हैं, बाकी क्या कर रहे हैं, उससे बिहार, बिहार के अलावा देश के अन्य राज्यों पर असर पड़ेगा ये कहना मुश्किल है दोस्तों। अन्य राज्यों में अभी भी कई ऐसी पार्टियां हैं जो मजबूत स्थिति में खड़ी हैं, उन्होंने धोखा नहीं किया इंडिया गठबंधन के साथ, वो अभी भी बनी हुई हैं, टिकी हुई हैं। बीजेपी को एक साथ मिलकर लड़ाने की, हराने की कोशिश में इस वक्त वो सारी की सारी पार्टियां नजर आ रही है। ऐसे में mallikarjun kharge का ये बयान कितना सही साबित होगा और कितना नहीं, ये आगे आने वाला वक्त बताएगा, भविष्य बताएगा। 2024 का चुनाव होने दीजिए, पता चल जाएगा किसकी कितनी सीटें आने वाली है, कौन किसको हराने वाला है। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। आप इस खबर पर क्या सोचते हैं, आपकी इस पर क्या राय है, कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।